Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello friends, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं important MCQs question for lab technician. Friends, यहाँ पर हमने Group 5 एग्जाम को टारगेट लेकर Reticulocyte टॉपिक के इंपॉर्टेंट MCQs क्वेश्चन कलेक्ट किए हैं, जो कि अदर एग्जाम एवं other state exam, central government के एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो फ्रेंड्स, Reticulocyte काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से हर एक एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चन तैयार किए जाएंगे वो सभी हमने इस वीडियो में कलेक्ट किए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, in adults normal range of reticulocyte. यहाँ पर एडल्ट्स में Reticulocyte की नॉर्मल रेंज पूछी गई है। आपके ऑप्शन हैं 0.2 to 2%, 2 to 6%, 7 to 8% and 1%। तो फ्रेंड्स, आप सभी को पता होना चाहिए Reticulocyte की नॉर्मल रेंज इन एडल्ट्स में 0.2 टू 2% होती है। किसी में आपको 2.5% भी दिख जाए तो वह राइट आंसर होगा, 0.2 से 2%। बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in infants normal range of reticulocyte is. यहाँ पर इन्फेंट्स में नॉर्मल रेंज कितनी होती है Reticulocyte की? तो आपके ऑप्शन है 10 to 12%, 2 to 6%, 7 to 8% and 1%। तो फ्रेंड्स, इन्फेंट्स में Reticulocyte की नॉर्मल रेंज है 2 टू 6% एंड एडल्ट में होती है 0.2 टू 2% या 2.5%। ठीक है फ्रेंड्स, आप कंफ्यूज ना हो, नॉर्मल रेंज काफ़ी बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। यहाँ पर पूछा गया है at least red cells should be counted during reticulocyte counting microscopy. यहाँ पर पूछा गया है माइक्रोस्कोपी में Reticulocyte काउंट करने पर हमें कितने रेड सेल्स काउंट की आवश्यकता पड़ती है या फिर कितने रेड सेल्स हम काउंट हम करते हैं। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन है 1000, 3000, 5000 एंड 7000। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम 1000 रेड सेल्स की काउंटिंग करते हैं, तब जाकर हम Reticulocyte काउंट कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर है 1000 red cells should be counted during reticulocyte counting microscopy. Next question है फ्रेंड्स।
अगला क्वेश्चन है, the reticulocyte count should be done on fresh blood because if the blood is stored the reticulocyte will leading to a false low count. यहाँ पर पूछा गया है reticulocyte काउंट करने पर हम फ्रेश ब्लड का यूज करते हैं क्योंकि यदि हम ब्लड को स्टोर करके रखेंगे तो reticulocyte will leading to a false low count. तो क्या reticulocyte मेच्योर हो जाएंगी, reticulocyte डाई यानी कि डेड हो जाएंगे, reticulocyte स्मॉल हो जाएंगे या फिर एक्सपायर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है reticulocyte मेच्योर हो जाएंगे एवं मेच्योर आरबीसी में बदल जाएगी, जिससे हमारी reticulocyte count false low count show करेगी। ठीक है, इसलिए हम फ्रेश ब्लड का यूज करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका सही आंसर है mature leading to a false low count. अगला क्वेश्चन है next, for reticulocyte estimation incubation is required at. यहाँ पर पूछा गया है जब हम reticulocyte का एस्टिमेशन करते हैं तो उसके टेस्ट प्रोसीजर के दौरान हम इंक्यूबेशन रखते हैं, तो इंक्यूबेशन कितने डिग्री सेल्सियस का होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपके ऑप्शन दिए गए हैं 25 degree Celsius, 37 degree Celsius, 97 and 22 degree Celsius. यदि आपने reticulocyte टेस्ट प्रोसीजर पढ़ा है तो आपको पता होगा कि इंक्यूबेशन जो टेम्परेचर है 37 डिग्री सेल्सियस 15 से 20 मिनट के लिए करते हैं। उसका सही आंसर है 37 डिग्री सेल्सियस। अगला क्वेश्चन है, ये फ्रेंड्स सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो किसी न किसी एग्जाम में पूछे भी गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फॉर reticulocyte काउंट EDTA अथवा ब्लड इज यूज्ड। यहाँ पर पूछा गया है reticulocyte काउंटिंग के लिए हम EDTA और कौन सा ब्लड यूज कर सकते हैं। आपके ऑप्शन है citrate, sodium, fresh blood, heparin blood, heparin anticoagulant. तो फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा कि EDTA एवं हम फ्रेश ब्लड यूज करते हैं क्योंकि फ्रेश ब्लड में एक्चुअल reticulocyte काउंटिंग की रीडिंग आती है। ठीक है, तो यहाँ पर हम EDTA एवं फ्रेश ब्लड reticulocyte काउंटिंग के लिए यूज कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर है फ्रेश ब्लड।
नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, the number of reticulocyte in the peripheral blood represents the which activity. यहाँ पर पूछा गया है पेरीफेरल ब्लड में Reticulocyte का शो होना हमें क्या दर्शाता है, क्या एक्टिविटी को शो करता है। आपके ऑप्शन हैं leucocyte, platelets, erythrocytic, none of the above. तो फ्रेंड्स आप सभी को पता होना चाहिए इसका सही आंसर है इरिथ्रोसिटिक एक्टिविटी, यानी कि आरबीसी का फॉर्मेशन हमें Reticulocyte का शो होना दर्शाता है। तो उसका सही आंसर है इरिथ्रोसिटिक। बढ़ चलते हैं आगे। Next question, RNA in reticulocyte has the property of reacting with certain dye such as brilliant cresyl blue, new methylene blue to form a which precipitate of granules और फिलामेंट्स। फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा गया है कि Reticulocyte को हम जब स्टैन करते हैं brilliant cresyl blue and new methylene blue के साथ, तो उसमें जो ग्रेनुअल्स होते हैं वह ग्रेनुअल्स आरएनए होते हैं। तो वह आरएनए हमें किस फॉर्म में, किस पेची, किस प्रेसिपिटेट में हमें शो होते हैं। तो यहाँ पर कलर पूछा गया है, हमें स्टैन करने के बाद उसमें किस कलर के दिखते हैं। तो आपके ऑप्शन हैं green, white, blue and yellow. तो फ्रेंड्स आप सभी को पता होना चाहिए इसका सही आंसर है ब्लू। ठीक है, RNA in reticulocyte has the property of reacting with certain dye. यहाँ पे पूछा गया है रेटिक, तो फ्रेंड्स यहाँ पे, अ, कई सारे क्वेश्चन आपके बनते हैं, जैसे कि Reticulocyte में आरएनए हो, आरएनए प्रेजेंट रहता है, वह आरएनए का काम रहता है जो brilliant cresyl blue and new methylene blue आपकी डाई है वह उससे रिएक्ट करता है and blue precipitate of granules और फिलामेंट्स, तो वह आपकी ग्रेनुअल्स ब्लू कलर के शो होते हैं। माइक्रोस्कोपी करते हैं तो हमें ब्लू कलर के डॉट डॉट ग्रेनुअल्स दिखाई देते हैं। तो उसका सही आंसर है ब्लू। बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Next, reticulocyte contain thread like structure in the cytoplasm which consist of. Friends यहाँ पर पूछा गया है Reticulocyte में थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर शो होते हैं उसके साइटोप्लाज्म में, तो वह क्या है। आपके ऑप्शन हैं DNA, RNA, mitochondria, plasmid. Question को एक बार फिर से समझते हैं। Reticulocyte के साइटोप्लाज्म में थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर कंसिस्ट होते हैं वह क्या होते हैं, वह क्या है? वह डीएनए है, आरएनए है, माइटोकॉन्ड्रिया है या प्लाज्मिड है। इसका आंसर आपको पिछले क्वेश्चन में ही मिल जाएगा कि उसमें आरएनए प्रेजेंट रहते हैं। ठीक है, Reticulocyte के साइटोप्लाज्म में जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं वो आरएनए के बने होते हैं। तो इसका सही आंसर हो गया आरएनए। आगे बढ़ चलेंगे। Next, reticulocyte are red cells. यहाँ पर पूछा गया है Reticulocyte क्या है, कौन से सेल्स होते हैं? Mature cells, immature cells, lysed cells, all of above. बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी इजी भी है, लेकिन यहाँ पर डाउटफुल है। ऐसे क्वेश्चन आपको कंफ्यूज कर सकते हैं जो इजी क्वेश्चन रहते हैं ये इसका आंसर क्या होना चाहिए। एक बार फिर से समझते हैं, reticulocyte are which red cells. ठीक है, reticulocyte are mature red cells, immature red cells, lysed cell, all of above. तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है reticulocyte are immature red cells होते हैं। ठीक है, इसका सही आंसर है इमेच्योर रेड सेल्स। आगे बढ़ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है the diameter of reticulocyte is about. यहाँ पर Reticulocyte का डायमीटर पूछा गया है। आपके ऑप्शन है 7.5 टू 8 माइक्रोमीटर, 6.5 टू 7 माइक्रोमीटर, 8 टू 10 माइक्रोमीटर एंड नन ऑफ अबव। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है 7 to 5 8 micrometre is the right answer. RBC का जो साइज है वो 7 टू 9 माइक्रोमीटर होता है, तो इसका भी साइज सेम ही होता है, थोड़ा सा छोटा होता है, तो सेवन टू सेवन पॉइंट फाइव से लेके 8 माइक्रोमीटर इसका सही आंसर है। आगे बढ़ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है the reticulocyte give rise to the. यहाँ पर पूछा गया है Reticulocyte हमें क्या प्रदान करता है। तो Reticulocyte के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है वो समझ लो, या फिर reticulocyte give rise to the mature RBC, immature RBC, immature WBC या हीमोग्लोबिन। Reticulocyte के बाद नेक्स्ट स्टेज क्या है, या फिर Reticulocyte से हमें क्या प्राप्त होता है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है मेच्योर आरबीसी। ठीक है, Reticulocyte के बाद हमें मेच्योर आरबीसी रिसीव्ड होती है, ना ही इमेच्योर, ना ही इमेच्योर डब्ल्यूबीसी, ना ही हीमोग्लोबिन। ठीक है, सही आंसर है मेच्योर आरबीसी। अगला क्वेश्चन।
The method of staining used for reticulocyte count is, इसमें से Reticulocyte काउंट की स्टेनिंग कौन सी है? Leishman stain, field stain, supravital stain या फिर रोमानोव्स्की स्टेन। तो फ्रेंड्स Reticulocyte की जो स्टेन है वो सुप्रावाइटल स्टेन कहलाती है। आपको ये याद होना चाहिए, एग्जाम में काफ़ी बार पूछते हैं। Supravital stain for reticulocyte counting stain है। इस स्टेन में हम methylene blue, azure blue and brilliant cresyl blue का यूज करते हैं। ठीक है, तो इसका सही आंसर है सुप्रावाइटल स्टेन। आगे बढ़ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है reticulocytes are nucleated red cells, non nucleated red cells, mature red cells and immature white blood cells. Question काफ़ी इजी है लेकिन बड़ा ही कंफ्यूजन वाला है। यहाँ पर पूछा गया है रेटिकुलोसाइट्स क्या है, nucleated red cells, non nucleated, mature red cells and immature white blood cells. तो फ्रेंड्स वाइट ब्लड सेल्स तो है ही नहीं एंड Reticulocyte ना ही मैच्योर रेड सेल्स है। ठीक है, इमेच्योर रेड सेल्स कहलाती है। अब बचते हैं nucleated and non nucleated red cells. तो friends RBC non nucleated red cells कहलाती है। तो इसका सही आंसर है non reticulocytes are non nucleated red cells. ठीक है, उसका सही आंसर है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हमने सेल्फ तैयार किए हैं बुक से, तो आप इन्हें नोट कर लें। अगला क्वेश्चन है reticulocyte are also known as. यहाँ पर पूछा गया है Reticulocyte को हम किस नाम से भी जानते हैं? Mature RBC, juvenile RBC, nucleated RBC and none of above. तो फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा Reticulocyte को हम जुवेनाइल आरबीसी के नाम से जानते हैं। Reticulocytes are juvenile RBC and immature red cells. तो उसका सही आंसर है जुवेनाइल का मतलब होता है अल्प वयस्क आरबीसी। आगे बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। How many days does it take for the reticulocyte to mature into the bone marrow. तो फ्रेंड्स यह जो क्वेश्चन है आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर पूछा गया है how many days does it take for the reticulocyte to mature into the bone marrow. यहाँ पर पूछा गया है बोन मेरो में Reticulocyte का मैच्योर होने में कितना दिन लगता है, या फिर Reticulocyte का मैच्योर होने में कितना दिन लगता है।
बोन मेरो में, ठीक है, इस तरह से आप समझ लें। तो फ्रेंड्स आपके ऑप्शन है 2 days, 4 days, 6 days, 8 days. तो जो आपकी Reticulocyte है उसे बोन मेरो में मेच्योर होने में 2 डेज लगते हैं, ठीक है, ये आप याद रख लें, 2 डेज लगते हैं मेच्योर होने में, ठीक है। वह जो प्रक्रिया है वो बोन मेरो के अंदर ही चलती है, ना कि ब्लड सर्कुलेशन में। ये बात याद रखें, Reticulocyte का मेच्योर होना, आरबीसी में मेच्योर होना 2 दिन लगते हैं एवं यह जो प्रक्रिया है, जो प्रोसेस है, वो आपके बोन मेरो में होती है, ठीक है। तो आपका सही आंसर है 2 डेज। अगला क्वेश्चन है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। क्वेश्चन है आपका, how many days does it take for the reticulocyte to enter the blood circulation after maturation. यहाँ पर पूछा गया है Reticulocyte का मैचुरेशन होने के बाद, यानी कि Reticulocyte का मैच्योर होने के बाद ब्लड सर्कुलेशन आने में कितना समय लगता है। आपके ऑप्शन हैं 6 days, 3 days, 2 days, 1 days. तो फ्रेंड्स जैसे ही इससे पहले क्वेश्चन था कि उसे बोन मेरो में मैच्योर होने में कितना समय लगता है, तो 2 डेज एंड मैच्योर होने के बाद ब्लड सर्कुलेशन आने में उसे कितना समय लगता है, 1 डेज, ठीक है फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है 1 डेज, ठीक है। मैच्योर होने के बाद ब्लड सर्कुलेशन में आने में उसे एक दिन का समय लगता है, तो उसका सही आंसर है 1 डे। बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, what is present in the cytoplasm of the reticulocyte. यहाँ पर पूछा गया है Reticulocyte के साइटोप्लाज्म में क्या प्रेजेंट होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसे नोट जरूर करते जाएँ। आपके ऑप्शन हैं ribosome and RNA, ribosomes and DNA, DNA या नन ऑफ अबव। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा गया है Reticulocyte के साइटोप्लाज्म में क्या प्रेजेंट होता है, तो उसमें आरएनए एंड राइबोसोम्स प्रेजेंट होता है, ठीक है। यही आरएनए ग्रेनुअल्स आपके स्टेनिंग डाई से रिएक्ट करते हैं, तो उसका सही आंसर है आरएनए एंड राइबोसोम्स। अगला क्वेश्चन है absolute reticulocyte count normal range. ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर Reticulocyte की एब्सोल्यूट नॉर्मल रेंज पूछी गई है। आपके ऑप्शन है 1000 से लेके 2000 पर cubic M M of blood, 10,000 से 20,000, 24,000 से 48,000 एंड नन ऑफ अबव। तो फ्रेंड्स एब्सोल्यूट Reticulocyte काउंट की जो नॉर्मल रेंज है वो है 24,000 से 48,000 पर क्यूबिक एम एम ऑफ ब्लड। इसका सही आंसर है।
इससे एब्सोल्यूट Reticulocyte काउंट से हमें एनीमिया का एक लेवल का पता चलता है कि कितने लेवल पर एनीमिया है, एंड उससे हमें एब्सोल्यूट Reticulocyte यानी कि Reticulocyte की संख्या का मालूम चलता है कि कितनी संख्या में है। ठीक है, तो इसका सही आंसर है 24,000 से 48,000 पर cubic M M of blood इसका सही आंसर है। तो फ्रेंड्स ये थे Reticulocyte के इम्पोर्टेंट MCQs क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया है, लेकिन हमने यहाँ पर सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि Reticulocyte चैप्टर से पूछे जाते हैं तो उनको हमने कलेक्ट किया है, तो आप इन्हें एक बार नोट ज़रूर कर लें। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो comment ज़रूर करें एवं वीडियो को Like ज़रूर करें एवं इसे अपने फ्रेंड्स के साथ Share ज़रूर करें जो Group 5 के एग्जाम के लिए preparation कर रहे हैं। यहाँ पर हमने अभी Reticulocyte चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कलेक्ट किए हैं। अब इसी तरह हर एक टॉपिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम कलेक्ट करेंगे, लेकिन टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन आपका कोई भी टॉपिक से क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। Thank you so much.